Hello दोस्तों, मेरा नाम शाहबाज बानवा है और आप देख रहे हैं your English Man. दोस्तों, मैं हूं आपका English Man और जैसा कि आप जानते हैं मैं आपको English बोलने में मदद करता हूं। दोस्तों, video शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको ये टॉपिक समझ में आ जाता है तो आपको इस टॉपिक के चार पांच sentences comment section के अंदर लिखने हैं, जिससे हमें पता चले कि भाई जो हम आपके लिए एफर्ट्स डाल रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, वो एक्चुअल में सफल हो रही है। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है फिर भी कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, तो उसके बाद हम आपको और थोड़ी ज़्यादा मदद करने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों, अगर video pasand आया तो ज़रूर से Like कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ Share कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो टाइटल और थंबनेल से आपने पहचान ही लिया होगा कि आज हम कौन से टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Get के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे Get के बारे में आप क्या डिस्कस कर रहे हैं भाई। Get का मतलब तो हमको आता है मिलना, प्राप्त करना, पाना, इस तरह का मतलब होता है ना। For example, I got 90 percentage in my twelfth standard, जैसे मुझे बारहवीं में 90% मिले थे या मैंने बारहवीं में 90% प्राप्त किए थे। तो मिलना और प्राप्त करना और पाना, उसका तो आपको मीनिंग पता है। तो भाई video में डिस्कस क्या करने वाले हैं? जी हाँ दोस्तों, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Get यानी होना। जी हाँ दोस्तों, Get को आप होने के तौर पे भी उपयोग करते हो, जो 90% लोग जानते ही नहीं है। मतलब जो लोग अभी अभी English सीख रहे हैं ना, उनको ये Get तो पता ही नहीं है। मैं जी हाँ दोस्तों, जो नए नए लोग भी English सीख रहे हैं ना, उसमें से 90% लोगों को पता ही नहीं है। हाँ जी हाँ दोस्तों, सिर्फ English मीडियम स्कूल्स में पढ़ने वाले चुनिंदा लोगों को पता है, या जो बचपन से English बोलते हैं उनको ही पता है कि Get यानी होना होता है, होना, राइट, हो जाना या होना जैसा मतलब होता है Get का। ठीक है, चलिए कुछ एग्जाम्पल से देख लेते हैं जिससे पता चलेगा। जिसे हम बोल रहे हैं कि भाई बिजी होना, ठीक है, फिर रेडी होना, तो आप मतलब खाली रेडी नहीं बोल सकते या खाली बिजी नहीं बोल सकते। कंफ्यूज होना, तो आप खाली कंफ्यूज नहीं बोल सकते, ठीक है। थक जाना, तो खाली, खाली टायर्ड नहीं बोल सकते। बोर हो जाना, तो खाली बोरिंग या बोर नहीं बोल सकते। दोस्तों, उसको सही तौर पे बोलने के लिए आपको Get का इस्तेमाल करना है, और अगर आप Get का सही से इस्तेमाल कर पा रहे हो तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको Get और सही से English बोलने में कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि दोस्तों छोटे-छोटे sentences से ही English बनता है और आपको छोटे-छोटे सेंटेंस सीख के ही English सीखना है। चलिए कुछ एग्जाम्पल से पता कर लेते हैं कि ये Get को एक्चुअली किस तरह से परफेक्टली इस्तेमाल किया जाता है।
सबसे पहले गेट रेडी चलिए एग्जांपल देख लेते हैं। Come on get ready we are going out for dinner चलिए जल्दी तैयार हो जाइए। यहाँ पर ऐसा बताना चाह रहा है, तैयार हो जाइए, हम डिनर के लिए जा रहे हैं। तो तैयार होने के लिए हमने सिर्फ़ रेडी यूज़ नहीं किया, हमने यूज़ किया गेट रेडी ठीक है दोस्तों, दूसरा एग्जांपल है गॉट स्केर्ड जैसे I got scared when police stopped me यानी मैं डर गया, यानी मैं डरा हुआ, डर मेरे अंदर हो गया, मैं डर गया। दोस्तों अभी लॉकडाउन का समय चल रहा है और पुलिस जैसे ही रोकती है तो थोड़ा डर तो लगता है, राइट। तो डर हो जाना, डरना, उसके लिए सिर्फ स्केर्ड नहीं लगाना है आपको, गेट स्केर्ड लगाना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद है गेटिंग लेट, जैसे hey come quickly we are getting late, चलिए जल्दी करिए हम लेट हो रहे हैं। तो सिर्फ लेट, वी आर लेट नहीं बोलना, हम लेट हो रहे हैं तो बोलेंगे वी आर गेटिंग लेट. ठीक है दोस्तों, उसके बाद एक और एग्जाम्पल है गेट कंफ्यूज्ड। तो whenever I try to solve any maths problem I get confused, यानी जब भी मैं, दोस्तों ये सच बोल रहा हूं, मेरा मैथ्स बहुत ही वीक है भाई, हाँ मुझे रोना आ रहा है, बट मेरा मैथ्स बहुत ही वीक है दोस्तों। तो दोस्तों जब भी मैं मैथ्स की प्रॉब्लम सोल्व करने की कोशिश करता हूं ना, तो मैं बहुत ही कंफ्यूज हो जाता हूं। तो कंफ्यूज होने को यहां मैं यूज किया गेट कंफ्यूज्ड। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है गॉट बिजी, यानी गेट बिजी, तो बोलेंगे I got busy in some work so I couldn't call you, मैं ऑफिस में कुछ काम में बिजी हो गया। दोस्तों अगर सिर्फ आपने आई बिजी या I am busy लगा होता तो वो गलत होता, ठीक है, इसीलिए हमने क्या लगाया, आई गॉट बिजी। ठीक है दोस्तों, आप ये भी सोच रहे हो कि भाई कभी आप गेटिंग लगा रहे हो, कभी गॉट लगा रहे हो, तो वो भाई मतलब tenses के कारण है, उसके लिए आपको tenses सीखने पड़ेंगे। ठीक है, पर अभी मोटा मोटा मैं ऐसा मानता हूं कि आपको tenses आते होंगे, और अगर नहीं आते तो हमारे आगे के videos देख लीजिए, उसमें बहुत सारे tenses आपको मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद एग्जाम्पल है गेट टायर्ड, यानी थक जाना, थका होना, राइट। तो बोलेंगे I never get tired watching Hollywood movies, यानी मैं कभी भी नहीं थकता हॉलीवुड मूवीज देखकर, यानी हॉलीवुड मूवीज में वो मजा है यार, मतलब जो बॉलीवुड मूवी में नहीं आता। बॉलीवुड कचरा है यार, मतलब हॉलीवुड मूवी में जो रियल चीज़ है वो हॉलीवुड ही है भाई। ठीक है, ये सच है, इसको कोई झुटला नहीं सकता। ठीक है, उसके बाद है गेट हॉट, यानी गर्म हो जाना। तो अब देखिए, the weather gets really hot between 11 A M to 5 P M during summer in Ahmedabad, यानी अहमदाबाद के अंदर सुबह 11 बजे से 5 बजे तक समर सीजन के अंदर बहुत ही ज्यादा गर्मी होती है, यानी वो शहर बहुत ही ज्यादा गर्म हो जाता है। तो होने को, गर्म होने को बोलेंगे गेट हॉट। ठीक है, उसके बाद गेट सिलेक्टेड, तो बोलेंगे
My brother got selected in Google India.
यानी मेरा भाई गूगल इंडिया में सिलेक्ट हुआ, मेरे भाई का गूगल इंडिया में सिलेक्शन हुआ। तो यहाँ पे भी होने को हम बताएंगे गेट, गेट सिलेक्टेड। यहाँ पे हमने बताया गॉट सिलेक्टेड। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है गेट नर्वस, यानी नर्वस हो जाना। तो एग्जाम्पल है my sister got so nervous before her result, यानी मेरी बहन उसके रिजल्ट से पहले बहुत ही ज्यादा नर्वस हो गई। तो नर्वस होने को भी हमने लगाया गेट नर्वस। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से मैं आपको समझा रहा हूं आपको समझ आ रहा है। अगर कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और मैं डेफिनेटली आपको मदद करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब लास्ट वाला एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल इस तरह से है गेट बोर्ड। तो बोलेंगे I always get bored in maths lectures, यानी मैथ्स के लेक्चर में मैं हमेशा बोर हो जाता हूं। तो बोर होने को भी सिर्फ बोर, बोरिंग, बोर्ड ऐसा नहीं करेंगे। आपको अगर बोर होने जैसा बताना है तो गेट बोर्ड लगाएंगे। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये video pasand आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ बिल्कुल शेयर कर दीजिए, क्योंकि आगे भी मैं इसी तरह के videos लेकर आने वाला हूं। Thank you very much.